हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लेकर आ चुके हैं कक्षा नौवीं के विद्यार्थियों के लिए विषय गणित का पेपर, जो कि यहाँ पे त्रैमासिक परीक्षा आपकी स्टार्ट हो चुकी है। तो इसमें आपको यही क्वेश्चन आपके पेपर में आने वाले हैं। इसमें आप देख सकते हैं नीचे ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए गए हैं, इन्हें आप तैयार कर लेते हैं तो इन्हीं में से आपका पूरा पेपर आने वाला है। इनके हम आंसर भी बता देते हैं आपको किस प्रकार से आपको जो कि आपको प्रोवाइड करे जाएंगे इस वीडियो के माध्यम से। तो आप वीडियो में बने रहिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं आपको जो कि विषय गणित दिया गया है, आपको तीन घंटे का पेपर भी दिया गया है और आपको पूर्ण मार्क्स पचहत्तर मार्क्स का आपका पेपर होने वाला है। आप रोल नंबर फिट कर फिल कर लीजिएगा और यहाँ पे आपको निर्देश ये आपको जो कि पढ़ लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं सभी प्रश्न का हल करना अनिवार्य है। आपको एक से लेके पूरे जो कि बाईस क्वेश्चन तक दिए गए हैं, जो कि आपके ये पाँच मार्क्स के होंगे, आपके इक्कीस से बाईस तक का क्वेश्चन और चौदह से लेके बीस तक के आपके चार अंक के रहेंगे और बाकी के एक एक अंक के रहेंगे, दो दो अंक के। तो इनमें हम बता देते हैं जो कि पहली एक्सरसाइज आपकी पाँच अंक की रहेगी। तो इसमें से जो कि आपके हो जाएगा सही विकल्प, सही विकल्प हो जाएगा बहुपद, बहुपद five x minus four x square plus three का मान अब एक्स इक्वल टू टू हो गया होगा। तो इसमें आपको करेक्ट आंसर फिल कर देना है, जो कि आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। यहाँ पे आपको ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, माइनस थ्री आपको फिल कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे दिया गया है जो कि आपको वाई यहाँ पे दिया है वाई अक्ष से बिंदु पी पी थ्री फोर की लांबिक दूरी है। तो इसका करेक्ट आंसर आपको ऑप्शन यहाँ पे ए हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा थ्री यहाँ पे। और यहाँ पे आपको जो कि थर्ड वाला क्वेश्चन दिया है बिंदु माइनस फोर माइनस फोर दिया गया है यहाँ पे किस चतुर्थांश से स्थापित स्थित है। तो इसका करेक्ट आंसर आपको फिल कर देना है। यहाँ पे देखिए प्रथम दिया गया है, द्वितीय दिया गया है, तृतीय दिया गया है, यहाँ पे चतुर्थीय। तो आपको ऑप्शन सी फिल कर देना है। यहाँ पे ऑप्शन सी आपका तृतीय करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे चौथा क्वेश्चन पूछा गया है जो कि शून्य बहुपद की घात है, तो किसकी घात है, यहाँ पे जीरो दिया गया है, वन दिया गया है, कोई कोई भी प्राकृतिक संख्या और यहाँ पे हो जाएगा परिभाषित संख्या। तो इसमें आपको करेक्ट आंसर फिल कर देना है। ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी, ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे परिभाषित संख्या, परिभाषित नहीं। फिर इसमें से पांचवा आपका क्वेश्चन आता है जो कि एक्सरसाइज का लास्ट वाला है। तो इसमें हो जाएगा बिंदु सात माइनस सिक्स की कोटि का मान है, तो किस कौन सी कोटि का मान है, तो यहाँ पे सेवन दिया गया है, यहाँ पे सिक्स दिया गया है और यहाँ पे माइनस सेवन और सिक्स दिया। तो इसमें से आपको ऑप्शन बी फिल कर दीजिएगा, ऑप्शन माइनस सिक्स बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर यहाँ पे आपको निम्नलिखित निम्नलिखित कथन सत्य हैं या असत्य हैं, तो इनमें से पहला वाला दिया गया है मूल बिंदु की भुज एवं कोटि दोनों शून्य होती हैं, तो यहाँ पे आपको बिल्कुल यहाँ पे हो जाएगा आपका यहाँ पे सत्य हो जाएगा बच्चों, बिल्कुल सत्य आंसर है आपका ये। और यहाँ पे दिया गया है रौखिक, रौखिक बहुपद में चार की अधिकतम घात का एक होती है, तो इसका करेक्ट आंसर बिल्कुल बच्चों यहाँ पे सत्य हो जाएगा, ये भी आपका सत्य हो जाएगा दूसरा, ठीक है, ये भी सत्य हो जाएगा। और बहुपद x cube plus two x square plus one में एक्स स्क्वायर का गुणांक है तो टू है, तो इसका करेक्ट आंसर बिल्कुल असत्य हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल असत्य आपको फिल कर देना है, ये आपका सत्य क्वेश्चन हो जाएगा। और यहाँ पे चौथा हो जाएगा, देख सकते हैं बिंदु, बिंदु दो तीन दोनों अक्षों एक्स अक्ष तथा वाई अक्ष पर स्थित है, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा सत्य, ठीक है, ये बिल्कुल सत्य हो जाएगा। मैं यहाँ पे टिक कर रहा हूँ तो ये बिल्कुल आपका सत्य हो जाएगा और इसमें कट्टे से जो कि असत्य हो जाएगा। बाकी का आपका यहाँ पे पांचवा आता है जो कि दिया गया है रूट टू बहुपद का घात वन अपॉन टू है, तो इसका करेक्ट आंसर आपको बिल्कुल सत्य फिल कर देना है, ये भी आपका सही हो जाएगा। ठीक है बच्चों, इसके बाद आपका यहाँ पे आता है अगला क्वेश्चन जो कि तीसरा क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, देख सकते हैं रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो पूर्ति करना है, यहाँ पे एक चित्र दिया गया है जिसमें चित्र में छायाकृत भाग को निम्न भिन्न के रूप में दर्शाया प्रदर्शित करते हैं। तो इसमें यहाँ पे देख सकते हैं जो कि यहाँ पे गोल बना हुआ है, यहाँ पे कोण, तो इसको यहाँ पे जो कि भर दिया गया है। तो इसमें से कौन कौन सी कितने भाग भरे हुए हैं, तो इसमें आपको फिल कर देना है जो कि हो जाएगा यहाँ पे वन अपॉन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका वन अपॉन यहाँ पे फोर हो जाएगा, क्योंकि ये चार कोण हैं और एक जो कि कोण है वो बस यहाँ पे भरा हुआ है। आप यहाँ पे देख रहे होंगे चित्र को देखिएगा, और यहाँ पे जो कि कोण दिए गए हैं ये चार हैं, देखिए एक दो तीन चार, चार दिशा हैं, तो वन अपॉन यहाँ पे चार बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इसका दूसरा क्वेश्चन आता है यहाँ पे देख सकते हैं पंद्रह अपॉन पंद्रह दिया गया है, यहाँ पे पाँच सौ पंद्रह में पाँच सौ पंद्रह में पाँच का भाग देने पर भागफल डैश प्राप्त होगा, तो क्या प्राप्त होगा आपको, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे एक सौ तीन, एक सौ जीरो तीन हो जाएगा, एक जीरो तीन है तो इसको एक जीरो तीन फिल कर लीजिएगा, वन जीरो थ्री। फिर इसके बाद आपका आता है यहाँ पे, इसके बाद आपका है आपका चौथा क्वेश्चन, चार अपॉन यहाँ पे तीन दिया गया है, इंटू करके बारह है, बारह अपॉन दो है, बाईस है, बारह अपॉन, तो इसको आप काटेंगे, देख सकते हैं इसको काटने पर आपका हो जाएगा, तो यहाँ पे आपका हो जाएगा आठ, आठ अपॉन ग्यारह, यहाँ पे आठ दशमलव ग्यारह हो जाएगा आपका, आपका करेक्ट आंसर तीसरे वाले में। और चौथा आता है आपका बारह अपॉन तीन दिया गया है, माइनस में वन अपॉन टू दिया गया, तो इसका करेक्ट आंसर आपको फिल कर देना है, ये आपका हो जाएगा यहाँ पे एट अपॉन इलेवन। ठीक है, ये आपका सॉरी चौथा वाला हो जाएगा आपको, देखिए आपको आठ माइनस तीन हो जाएगा अपॉन यहाँ पे छः है, तो छः दिया गया है, तो छः का इक्वल टू होगा आपका यहाँ पे आपको देखो आठ में से तीन माइनस करेंगे तो यहाँ बचेगा आपका पाँच और अपॉन में छः का छः ही रहेगा, तो यहाँ पे five upon six correct answer हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि अपन यहाँ से इंटू करेंगे थ्री वन या थ्री होगा और यहाँ पे टू वन जा और फोर को काटेंगे टू फोर या एट होगा। ठीक है, तो इसी प्रकार से ये क्वेश्चन सोल्व करके आपको बता दिया गया है, फाइव अपॉन आपको सिक्स आंसर फिल कर देना है। ठीक है, फिर आपका तीसरा आता है दो प्लस दो और यहाँ पे देख सकते हैं जो कि दो दिया गया तो इसका करेक्ट आंसर आपका थ्री होगा, माइनस थ्री आपको थ्री अकेला फिर कर दीजिएगा। ठीक है, थ्री आपका करेक्ट आंसर होगा। और इसके बाद आप यहाँ पे फोर्थ क्वेश्चन देख सकते हैं, सही जोड़ियाँ बनाइए। सही जोड़ी बनाना है आपको, ये भी पाँच अंक की पूछी जाएंगी। तो यहाँ पे क्रम अकॉर्डिंग दिया गया है, देख सकते हैं एक आपको पहला दिया है वृत्त का छायाकृत भाग है, तो इसमें एक को आपको देख सकते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, ये आपको आठ खंड दिए गए हैं। तो यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर फिल कर देना है जो कि हो जाएगा छः। यहाँ पे जो कि छः चक्र हैं, ये छः चक्र हैं तो ये आपके भरे हुए हैं, इस प्रकार से यहाँ पे देख सकते हैं ये भरे हुए हैं, तीन खंड के लिए यहाँ पे दो खाली हैं। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे आंसर फिल कर देना है जो कि हो जाएगा इसका आंसर करेक्ट हो जाएगा छः दशमलव आठ, छः दशमलव आठ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, छः दशमलव आठ फिल कर लीजिएगा। फिर दूसरे वाले में आपको यहाँ पे जो कि छः दशमलव आठ, इसको आपको यहाँ मिला देना है सही जोड़ी को। यहाँ पे नीचे आंसर दिया है। और दूसरे वाले को जो कि टू रेशियो फोर है तो इसको आपको मिला देना है, जो कि आपका हो जाएगा नीचे यहाँ पे हो जाएगा जीरो पॉइंट सेवन फाइव, इसको मिला दीजिएगा। और तीसरा वाले को आपको मिला देना है, तीसरे वाले को आपको मिला देना है सबसे ऊपर एक से, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पे जो कि दिया गया है चौथा वाला, तो चौथे को मिला देना है आपको, चौथे को आपको मिला देना है। यहाँ पे दीजिए, देख सकते हैं दिया गया है आपको सात, इसको सात से मिला देना है। और लास्ट वाले को चार परसेंट को चार दशमलव सौ से मिला देना है, ठीक है। ये आपका करेक्ट आंसर इस प्रकार से लिख देना है। फिर आपका बच्चों इसके बाद हम आपको बता देते हैं आपको पीडीएफ किस प्रकार से डाउनलोड करना है। यहाँ पे देखिए बच्चों, आपको PDF Download करने के लिए आपको गूगल क्रोम ब्राउजर पर सर्च कर लेना है इंडिया पब्लिकेशन डॉट कॉम। ये हमारी ऑफिशियल साइट है, ये ओपन हो रही है, जो कि फर्स्ट नंबर पे देख सकते हैं तुरंत ही ओपन हो चुकी है। इसको आपको क्लिक कर लेना है यहाँ पे, और आप नीचे यहाँ पे ओपन हो जाते ही देख सकते हैं थोड़ा सा नेटवर्क इशू है, लेकिन ओपन होते ही ये ओपन हो जाते ही आप नीचे स्क्रॉल कर लीजिएगा। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते ही आपको यहाँ पे नीचे सर्च का ऑप्शन दिख जाएगा। देखिए ये सर्च का ऑप्शन दिया गया है, तो इस पर आप सर्च करेंगे Class 9th मैथमेटिक का पेपर, तो आपका मैथ का पेपर आ जाएगा। ये आपको जो कि इसका आइकन भी दिया है वेबसाइट का, तो इसको डाउनलोड कर लीजिएगा आप पीडीएफ को। सो इसके बाद हम बता देते हैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन। बच्चों यहाँ पे आपको दिया गया है पांचवा क्वेश्चन, रीटा ने 350 ग्राफ वर्गी रेखा को और, और 225 ग्राफ वर्गी रुपए को दी, रुपए को दी, तो बताइए यहाँ पे आपको रीटा के, रीटा ने कुल कितने ग्राफ वर्गीय बेटी बांटी। तो यहाँ पे आपको कॉपियाँ दी गई हैं, तो इसको आपको सॉल्व कर देना है। तो यहाँ पे 350 में से 225 को आपको प्लस कर देना है, गुणा कर देना है। यहाँ पे देख सकते हैं 350 प्लस करेंगे, इसको प्लस करना है आपको, तो 225, 200 यहाँ पे दिया गया है, 25 दिया गया है, तो आपको करेक्ट आंसर यहाँ आ जाएगा 575, आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर आ जाएगा। बिल्कुल सरल क्वेश्चन है। फिर इसके बाद यहाँ पे आपको छठा क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं चौवन तिरासी ये संख्या दी गई है आपको, और तो यहाँ पे आपको जोड़ना है जो कि इतना हो जाए आपको देख सकते हैं यहाँ पे चौवन पचासी में से कितना जोड़ेंगे तो योग पाँच संतावन पचासी प्राप्त हो, तो इसमें आपको जोड़ना है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो इसमें आपको जो, जो कि पहली संख्या दी गई है 500, यहाँ पे 500 दी है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ आपको, यहाँ पे 507 यहाँ पे हो जाएगा 8 और 5 लिखेंगे, इसमें से माइनस करना है आपको 5 4 8 3, इस प्रकार से आप इसको माइनस करेंगे तो आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा zero three zero two, zero three zero two आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर आ जाएगा। आप कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा इसको, बिल्कुल यही पेपर आपका आने वाला है। और आपको बाकी के जो कि आपको पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड कर रहे हैं आपको, तो वही डाउनलोड कर लेना है इस वेबसाइट के माध्यम से, डिस्क्रिप्शन पर लिंक दी गई है। और ये जो कि संख्या दी गई, नीचे दी गई संख्याओं को संख्या, संख्याओं को संख्या रेखा पर अंकित कीजिए, तो अंकित करना है यहाँ पे अथवा करके भी क्वेश्चन दिया है, तो इसमें हम आपको बता देते हैं किस प्रकार से लिखना है। जो कि ये संख्या आपको लिखना है, पहले में आपको लिखना है माइनस सेवन, ये वाली संख्या हम बता रहे हैं, पहले में माइनस सेवन लिखना है, दूसरे में माइनस वन, क्योंकि सेवन के बाद होता है, सेवन होता है पहले minus seven, minus six, minus two, minus zero, फिर वन आता है, तो वन टू होता है आपको, तो इस प्रकार से ये लिख देना है, ठीक है। माइनस यहाँ पे वन हो जाएगा, यहाँ पे थ्री हो जाएगा, इसके बाद आपका सेवन हो जाएगा, फिर आपका हो जाएगा थर्टीन। इस प्रकार से आपको थर्टीन लिख देना है, ठीक है। और इसके बाद आपको अथवा करके जो कि क्वेश्चन ये दिया गया है, और इसके अलावा यहाँ पे आठवां क्वेश्चन दिया है, यहाँ पे देख सकते हैं सरल करना है आपको। तो यहाँ पे माइनस पंद्रह और माइनस करके यहाँ पे अठारह ये आपको दी गई, तो यहाँ पे माइनस आपको पंद्रह लिख देना है और इसको प्लस करके आपको तेरह अठारह लिख देना है, ठीक है। क्योंकि माइनस माइनस ये साइन दिए गए हैं तो ये आपके जो कि चेंज हो जाएंगे, प्लस में कन्वर्ट हो जाएंगे, तो इसको आपका आंसर करेक्ट होगा तीन, ठीक है। माइनस जो कि है माइनस प्लस प्लस होता है तो इसको आपको तीन लिख देना है। और इसके अलावा आपका बी करके भी बी करके भी जो ये दिया गया है तो इसको भी आप सॉल्व कर लीजिएगा, मैं ये भी सॉल्व करके बता देता हूँ। यहाँ पे आपका तेईस हो जाएगा, प्लस करके आप लिखेंगे यहाँ पे बारह और इक्वल टू में आपका आ जाएगा पैंतीस, ये पैंतीस आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे आपका जो कि एक और यहाँ पे दिया गया है अथवा करके, तो ये भी मैं सॉल्व करके बता देता हूँ आपको, जो कि इसको आपको सॉल्व कर लेना है। यहाँ पे चार सौ अस्सी, जो कि चार सौ अस्सी ये आपको दिया गया है, और अपॉन में आपको देख सकते हैं यहाँ पे आपको दिया गया है दसवां वाला क्वेश्चन, दसवां वाला मैं बता रहा हूँ, आठवां वाला इसमें आपको देख सकते हैं यहाँ पे क्या करना है इसमें, जो कि माइनस माइनस है तो इसको आपको दो से दो ये कैंसिल हो जाएगा आपका, दो से दो बिल्कुल ये कट जाएगा आपका। और यहाँ पे माइनस आठ है तो माइनस आठ को आपको काटना है फोर से, फोर वन जा फोर कटेगा, और ये फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, तो आपका इसका करेक्ट आंसर आपका इक्वल टू हो जाएगा टू, टू का आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप वन भी लिख दीजिएगा तो कोई दिक्कत नहीं होगी। और यहाँ पे आपका जो कि नवा क्वेश्चन दिया गया है, नवे क्वेश्चन में आपको कोई यहाँ पे थ्री अपॉन फोर दिया गया तो तीन आपको कोई यहाँ पे ये तीन आपको पूरे खंड भर देना है, कोई आप ये तीन पूरे खंड भर लीजिएगा, ठीक है। ये तीन आपको पूरे खंड भर लेना है, ठीक है। इस प्रकार से ये भर लेना है। और इसके अलावा आपको यहाँ पे आपका आंसर हो जो कि हो जाएगा थ्री अपॉन फोर, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आंसर ये भी दिया गया है, लेकिन आपको पेपर में ये आपको आएगा ऑप्शन, तो ये आप फिल कर लीजिएगा क्योंकि यही पेपर आपका आने वाला है। और इसके अलावा मैं ये वाला क्वेश्चन नहीं बताऊँगा क्योंकि आपको ये बिल्कुल ईजी है, कर लीजिएगा। दसवां क्वेश्चन आपको दिया गया है, तो दसवें क्वेश्चन में आपसे आपको इस प्रकार से करना है जो कि यहाँ पे दिया गया है इसका अथवा करके, राम को कक्षा नौवीं की वार्षिक परीक्षा में 600 में से 480 अंक प्राप्त हुए, बताओ कि बताओ कि राम को कुल कितने प्रतिशत अंक प्राप्त हुए। तो इसमें अंक हो जाएगा आपको 480, यहाँ पे 400 अंक उसको प्राप्त हुए। और इसमें यहाँ पे अपॉन में आपको लिख देना है यहाँ पे 60, आपको यहाँ पे यहाँ पे लिख देना है आपको 600 लिख देना है और इक्वल टू आपको 100 लगा देना है, यहाँ पे 100 लिख देना है। 100 में से आपको काट देना है, जीरो से जीरो काट दीजिएगा, 6 को आप यहाँ से काटेंगे इससे तो आपका करेक्ट आंसर आपका आ जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर आपका आएगा जो कि यहाँ पे दिया गया है, तो छः को आप यहाँ पे इससे डिवाइड कर दीजिए, गुणा कर दीजिएगा तो आपका एकदम करेक्ट आंसर आ जाएगा। और इसके बाद आपको यहाँ पे बाकी के क्वेश्चन भी दिए गए, तो ये बाकी के क्वेश्चन आपको हम नेक्स्ट पार्ट में आपको ये डिक्टेट करके बताएंगे, इनके आंसर भी बता देंगे किस प्रकार से आपको डाउनलोड करना है पीडीएफ, क्योंकि इसका ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए हम आपको उसका पार्ट सेकंड लेकर आएंगे। सो आप जब तक चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। फिलहाल हम आपको पीडीएफ बता देते हैं कहाँ से डाउनलोड करना है।
देखिए बच्चों, आपको गूगल क्रोम ब्राउजर पे आ जाए और आपको इंडिया पब्लिकेशन आपको सर्च कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे इंडिया पब्लिकेशन सर्च कर लीजिएगा। तो इंडिया पब्लिकेशन जैसे ही आप सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपको वेबसाइट ओपन हो जाएगी, इसे आपको ओपन कर लेना है, ठीक है। इसको आपको ओपन कर लेना है यहाँ पे, और ओपन हो जाते ही देख सकते हैं सबसे पहले ओपन होगी। तो इसे ओपन हो जाने के बाद आपको हम बता देते हैं सर्च कहाँ से करना है आपको पीडीएफ। तो पीडीएफ आपको इसका ऑप्शन नीचे सर्च का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे देख पा रहे होंगे, तो इसको सर्च कर लीजिएगा। Class 9th मैथमेटिक्स का पेपर आपको सर्च कर लेना और यहाँ पे इसका आइकन भी दिया है तो इसको क्लिक कर लीजिएगा। सो यहाँ पे आपको पीडीएफ पूरे प्रोवाइड कर दीजिएगा। वो पार्ट आपको सेकंड कुछ देर बाद आपको हमारे चैनल पे अपलोड कर दिया जाएगा। सो I hope आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you so much.